नमस्कार दोस्तों, welcome to our channel. आज जो generator Unboxing करने वाला है, ये generator दूसरा generator से थोड़ा अलग है। ये अलग क्यों है, ये generator में क्या ऐसी बात है कि ये दूसरा generator से अलग है, ये सब बारे में ही आज डिस्कस करेंगे, इसीलिए ये वीडियो बनाया। तो आप लोग ये वीडियो को पूरा देखते रहिए। बताएंगे इसका कैपेसिटी, प्राइस, इसमें क्या क्या गुड क्वालिटी है, क्या क्या बैड क्वालिटी है, इसको फिटिंग कैसे करना है, इसमें क्या क्या मटेरियल यूज हुआ है, टोटल डिटेल्स आज इस वीडियो में बताएंगे। तो वीडियो को एंड तक देखते रहिए। सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को और बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो आप मिस ना करें। सबसे पहले दिखाते हैं इसका ट्रॉली। हेवी चैनल के साथ ये ट्रॉली बनाया गया, दिख रहा है आप लोगों को। ये ट्रॉली नॉर्मली जो genset में जो ट्रॉली लगता है उससे बहुत ही हैवी है। और सेकंड है ये अल्टरनेटर, ये SBL model alternator दिया गया है, कॉपर वाइंडिंग अल्टरनेटर है, ट्रांसफार्मर टाइप अल्टरनेटर। मतलब ये ट्रांसफार्मर टाइप अल्टरनेटर क्या होता है ना, लोड कैपेसिटी एकदम परफेक्ट लेता है। जितना लोड आप इसमें डालिएगा कैपेसिटी के अंदर, वही लोड ये ले लेगा। मतलब ये जो सेट है ये 7.5 kVA का generator set है, इसमें आप 7.5 kVA load डाल सकते हैं, इसमें कोई प्रॉब्लम नहीं आएगा। हालांकि दूसरा जो generator set है जिसका अल्टरनेटर डाइट टाइप हो, उसमें 7.5 kVA में आप 6 किलो 6.5 किलो लोड डाल सकते हैं, लेकिन इसमें पूरा लोड आप डाल सकते हैं। नेक्स्ट इसमें राउंड कपलिंग दिया गया, ठीक है ये। और एक बड़ी बात है इसका ये जो फ्लाई व्हील है, चक्का है, ये चक्का बहुत ही हैवी चक्का दिया गया। ये फ्लाई व्हील देखिए, इंजन का अगर फ्लाई व्हील ठीक ठाक हो ना तो इंजन में वाइब्रेशन नहीं आता है। इसका ये जो चक्का है बहुत ही हैवी चक्का दिया गया ताकि इंजन में कोई वाइब्रेशन ना आए। नेक्स्ट इसका fuel pump atomiser original Bosch का दिया गया। Fuel filter assembly half litre का दिया गया। फ्यूल फिल्टर असेंबली कभी कभी कोई कोई generator में पतला वाला दे देता है। इसका जो ये फ्यूल टैंक है, ये फ्यूल टैंक 11.5 लीटर का फ्यूल टैंक है और ये आपका न्यू मॉडल फ्यूल टैंक दिया गया। इसमें पत्ती ब्रैकेट कुछ भी नहीं लगेगा, ये डायरेक्ट सेट हो जाएगा। तो इसमें ब्रैकेट टूटने का कोई झमेला नहीं है। तो इस हिसाब से ये टंकी का लॉन्जिविटी भी बढ़ जाएगा। इंजन Aircool इंजन है, बिना पानी वाला इंजन, 10 हॉर्स पावर का इंजन दिया गया इसमें और 7.5 kVA alternator compact के साथ ये generator set दिया गया है। अभी ये generator का जो एक्सेसरीज है, चलिए हम एक्सेसरीज देख लेते हैं और ये फिटिंग कर लेते हैं।
इसमें 3.5 लीटर 20W40 multigrade engine oil लगता है। देखिए इसका वाइब्रेशन एकदम नहीं है, बिल्कुल नहीं है। और फुल लोड में इसका फ्यूल कंजम्पशन 800 से 900 ml per hour. अभी इसका लोड टेस्ट करेंगे और ये 300 एम्पियर का जो पोर्टेबल वेल्डिंग मशीन है वो वेल्डिंग मशीन इसमें चलाएंगे तो ये लोड ले पाता है या नहीं ये देखेंगे। लेकिन वो वीडियो इसका 2nd part में हम बनाएंगे, क्योंकि ये पार्ट में अगर बना दिया तो ये वीडियो थोड़ा लंबा हो जाएगा, इसलिए वो वाला पार्ट 2nd part में आप लोगों को दिखाएंगे। तो वो 2nd part देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करके रखिए और वो 2nd part में बताएंगे इसका price कितना है, ये कहाँ से मिलेगा और इसको आप कैसे परचेस कर सकते हैं। वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।